BANKNifty में अभी भी कोई ब्रेकआउट नहीं है। NEXT WEEK BANKNIFTY के लिए बहुत क्रूशियल हो सकता है। क्यों, किस रीजन से, किस level से, चलिए इस वीडियो के अंदर जानने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको ले चला हूँ BANKNIFTY के weekly चार्ट के अंदर, और यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि एक, अ, काइंड ऑफ डोजी कैंडल यहाँ पे इस वीक के अंदर बना हुआ है। कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स है इस करंट वीक के कैंडल के जो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहता हूँ। दोस्तों लास्ट वीक का लो था 49,659, करंट वीक BANKNIFTY का हाई बना है, अ, लो बना है 49,654। फिर से रिपीट करता हूं, करंट वीक का लो बना है 49,654 और लास्ट वीक का लो था forty nine, 49,659। दो वीक का लो बिल्कुल सेम है, बिल्कुल सेम है, 4-5 पॉइंट उसको तो आप इग्नोर कर दो चलेगा। और very very important level this is, दो वीक का level लो level सेम बन रहा है। जब तक ये level ब्रेक नहीं होता है बेरिश मूव एक्सपेक्ट मत करना, और जिस दिन ये बैक हो जाता है बड़ा मूव आने वाला है BANKNIFTY में, मेरे वर्ड्स को याद रखना। अगर आपको ये पहला एनालिसिस अच्छा लगा इस वीडियो को लाइक कर दो, फिर और ऐसा ही दूसरा धमाकेदार चीज बताने वाला हूं। बट पहले, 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 पहले अगर ये वाला एनालिसिस अच्छा लगा क्या, दो वीक का लो सेम है, दो वीक का, दो पंद्रह मिनट की कैंडल का नहीं, दो पांच मिनट की कैंडल का नहीं, दो डेली, दो वीक का, वेरी वेरी powerful level दोस्तों। इस, इस level को NEXT WEEK ध्यान में रखना। अगर ये ब्रेक होके 10 मिनट इसके नीचे सस्टेन कर जाए, बड़ा धमाका होने वाला है। 10 मिनट सस्टेन करना चाहिए। आई एम अगेन रिपीटिंग, अगर ये लाइक, अगर ये एनालिसिस अच्छा लगा हो एक बार लाइक दबा दो, प्लीज लाइक द वीडियो, और अगर आपको टाइप करना है तो थैंक यू भी टाइप कर सकते हो। दोस्तों लास्ट वीक का क्लोज था 50,484, करंट वीक का क्लोज है 50,516, हार्डली 30 पॉइंट्स का डिफरेंस। और करंट वीक का जो हाई बना है वो है 50,830। अब यहाँ पे ना दो चीजें हुई है। जैसे ही करंट वीक का कैंडल कंप्लीट हुआ, यहाँ पे ना तीन कैंडल के बीच फेयर वैल्यू गैप क्रिएट हो चुका है। ये एक बेरिश गैप क्रिएट हो चुका है, और अगर BANKNIFTY इस गैप को फिलअप करने के लिए जाएगा तो पहला ही ऊपर जाएगा 51,087 तक। एवरीबॉडी माइट फील लाइक वो BANKNIFTY ने ब्रेकआउट दे दिया, ब्रेकआउट दे दिया, ये तो ऊपर जा रहा है 51,080। और जैसे ही गैप फिलअप करे और अगर आपको कोई बेरिश कैंडल दिखाई दे 5 मिनट या तो 15 मिनट के टाइम फ्रेम में, तो थोड़ा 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 careful हो जाना, क्योंकि फिर अगर वो वहां से गिरना शुरू करेगा ना बड़ा धमाकेदार गिरेगा, कोई उसको रोकने टोकने वाला नहीं होगा दोस्तों। इस level को आपको जरा ध्यान में रखना पड़ेगा नेक्स्ट वीक के अंदर। अगर 51087 का level ब्रेक हो जाता है तो फिर वो थोड़ी स्मूथ राइड कर सकता है 600 पॉइंट के लिए और 51787 और उसके बाद 52,000 के तक भी जा सकता है। बट प्राइमरी फेसेस पे मंडे ट्यूसडे के लिए मुझे ये बहुत इंपॉर्टेंट लग रहा है। ऊपर की तरफ 51,087 का जो level है, जहां पे तीन कैंडल के बीच का फेयर वैल्यू गैप है, वो भरने के बाद कैसे रिएक्ट करता है, इसके ऊपर दोस्तों आपकी नजरें बनाए रखना, बहुत अच्छा trade मिलेगा। और अगर नीचे की तरफ गैप डाउन खुलता है, 49,654 ब्रेक करता है, धमाकेदार मूव होने वाला है। ये मेरा नेक्स्ट वीक के लिए एनालिसिस है। अच्छा लगा हो तो एक बार please type thank you in the comment box, और अगर थैंक यू टाइप नहीं भी करना है ना, एटलीस्ट एक लाइक तो कर दो यार। मुझे पता है, मुझे आपके ऊपर भरोसा है, आप थैंक यू टाइप कर ही दोगे। आप इतने अच्छे मेरे यूट्यूबर हो, आ, इतने अच्छे मेरे कम्युनिटी के मेंबर हो, बट फिर भी एक लाइक तो बनता है। Thank you so much.